पिज़ा खाना हर किसी को बहुत पशन्द होता है लेकिन हम सोचते हैं यसे खाना बहुत अनहल्धी है क्योकि हम इसमें मैदा ज्यादा इस्तमाल करते हैं तो आज मैं आपके लिए लिंगया। हेल्दी रागी पिजा की रेसिपी जिसमें हम चीज का इस्तमाल कम करेंगे, सब्जियों का इस्तमाल जादा करेंगे तो चलिए आज के सूपर हेल्दी रागी पिजा की रेसिपी को शुरू करते हैं पिजा का डू बनाने के लिए आधा कप हम गुनगुना पानी ले लेंगे आधी छोटी चमच हम इसमें चीनी और एक से दो चूटकी आटा या मैदा डाल दे इससे इस्ट जल्दी अक्टिवेट होता है फिर हम इसमें एक चोटा चमच ड्राई अक्टिव इस्ट डाल देंगे मिला दें से और ढख के तीन से चार मिनट के लिए छोड़ दें ताकि इस्ट जो है वो एक्टिवेट हो जाए तीन-चार मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे इस्ट अक्टिवेट हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे रागी का अटा तो एक कप रागी फ्लोर डाल दे और इसके साथ आधा कप मैदा या आटा डाल दे यह बाइडिंग में हल्प करता है रागी का फ्लोर जल्दी से बनता नहीं है इसलिए एड़ करें आधी छोटी चमबस नमक डाल देंगे और इसके बाद इन सबको अच्छे से मिला देंगे तो अगर आप मैदा का इस्तमाल नहीं करना चाहते हैं तो उसकी जगा आटा डाले और इसके बाद इसे ऐसे गून ले मैदा या आटा जो है वो रागी फ्लोर को बाइंडिंग में हल्प करता है तो बच्चे जब पिज़ा के लिए ज़्यादा जिद करते हैं तो आप ऐसे फ्लोर मिक्स करके उन्हें पिज़ा बना के दे सकते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा के और हम इसे ऐसे ढख के 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि डो जो है वो थोड़ा सा फर्मेंट हो जाए मैदे की तरह ये डो जो है वो दुगना नहीं होता है हलका सा ही फूलता है तो मैं इसे ढख के पंदर मिनिट के लिए रख देती हूँ पंदर मिनिट के लिए है और डो जो है न वो फूलने के बाद थोड़ा हलका हो जाता है यह देखे तो अब हम इसे चलते हैं रोल करने के प्रोसेस में तो पिज़ा वेस बनाने के लिए थोड़ा सा आटा या मैदा स्प्रिंकल करें और इसके उपर इस डो को ऐसे इसके बाद हम इसे बिकिंग ट्री पे डाल देंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा सुखा आटा या मैदा डाल के इसे और पतला कर लें पिज़ा का बेज जितना पतला रखेंगे पिज़ा खाने में उतना ही अच्छा लगता है अब हम इसके उपर पिज़ा सॉस लगा देंगे तो जैसी सजावाट आपको पसंद है जो वेजटेबल सापको पसंद है वो रख दे और इसके उपर थोड़ा सा चीज डाल दे तो यह हमारा पिज़ा रेडी है अब हम इसे बेक कर लेते हैं आज की यह रेसिपी हम LG charcoal healthy oven का यूज करके बनाएंगे इस बदो में charcoal lighting heater technology और healthy heart auto cook menu है इसमें एक auto cook menu रागी पिज़ा का है जिसका यूज करके आज का पिज़ा हम बनाएंगे तो सबसे पहले इसे अन करके रागी पिज़ा का जो mode है वो लगा देंगे और उसके बाद बीप होने का इंतजार करेंगी जैसे यह पहली बार बीप करेगा आप इसे खोले और लोर रैक पे यह पिज़ा रख दें पिज़ा रखने के बाद हम अवन को बंद कर देंगे और वापस स्टार्ट का बटन आउन कर देंगी थोड़ी देर बाद ये खुदी एक बार बीप करेगा तो जब दूसरी बार बीप करेगा तब हम इसे खोल के और जो पिज़ा है उसे अपर रैक पर ट्रांसफर कर देंगे तो यहाँ पे ये लोवर रैक से मैंने इसे निकाला और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिज़ा बहुत अच्छे से बेक हुआ है तो लास्ट वाले बीप के पहले हम इसे हाई रैक पे रख देंगे तो यहाँ पे न ये रागी पिज़ा का आटो कुप मेनू है जिसकी वज़े से इसमें सब कुछ आटोमेटिक सेट हो जाता है और टाइमर खतम होते ही आप इस पिज़ा को सेफली निकाल ले और ये देखे क्या कलर है है ना मज़िदार इतने कम समय में एक्तम प्रॉपर जो रैस्टोरेंट वाला पिज़ा होता है ना उससे भी अच्छा पिज़ा आप घर भी बना सकते हैं हेल्दी तरीके से तो लास्ट में इसके उपर चिली फ्लेक्स और गैनो डालने के बाद मैंने इसे कट कर लिया तो ये हमारा सूपर टेस्टी हेल्दी रागी पिज़ा बनके रेडी है सर्फ करने के लिए और ऐसे ही हेल्दी रेस्पेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है